सात तारीख बीत गया लेकिन अभी तक पैसा नहीं आया। काफ़ी लोगों ने बार बार यही सेम चीज़ कमेंट किया है कि एक तारीख हो गया, दो तारीख हो गया, तीन तारीख हो गया, फिर उसके बाद सात तारीख भी हो गया, बट अभी तक किसी का पैसा नहीं आया। तो गाइज़ इसी को लेकर के ये आज का वीडियो है। आज के वीडियो में हम जानेंगे रीज़न कि क्यों नहीं आया और उसके रिगार्डिंग कुछ सॉल्यूशंस पे भी हम यहाँ बात करेंगे। तो चलिए वीडियो की तरफ मूव ऑन करते हैं। और वीडियो की तरफ मूव ऑन करने से पहले यदि आपने अभी तक चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए SCRIBE, बेल आइकन को कर लीजिए ऑन और इसे ज़्यादा से ज़्यादा LIKE और SHARE ज़रूर करिए ताकि जिन लोगों को इस अपडेट की अगर इन्फॉर्मेशन ना हो तो उन्हें भी इसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। और इसके अलावा और जो इन्फॉर्मेशन हमें मिलेंगे अपडेट से रिगार्डिंग वो हम आपको इन्फॉर्म कर सकें इस चैनल के माध्यम से, इसलिए इसे SCRIBE और ज़्यादा से ज़्यादा SHARE ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को ऑन करते हैं और देख लेते हैं वो कौन सा अपडेट है जिसकी वजह से पैसा अभी तक नहीं आया हमारे पास। तो देख सकते हैं गाइज, ये रहा Notification जो कि आप oxiinc के साइट पे जब आएंगे तो यहाँ पे Notification बेल के पास आप देख सकते हैं ये Notification आया है। Dear e panelist, we regret to inform you that our operations will remain paused till 15th Feb 2021 as we are doing some technical upgrades in this system for betterment. तो देख सकते हैं यहाँ पे इन्होंने साफ-साफ बोल दिया कि ये सिस्टम में कुछ अपग्रेडेशन कर रहे हैं जिसके वजह से 15 तारीख तक सब कुछ जो है वो पॉज रहेगा, होल्ड रहेगा। और यही रीज़न है कि पैसा किसी का आया नहीं है। जो लोगों का स्टार्टिंग में थोड़ा बहुत आया था वो हमने आपके साथ SHARE कर दिया था। अब वो सच था या झूठ ये हम नहीं कह सकते, क्योंकि हमारे पास जो लोगों का पैसा आता है और हमारे जो ग्रुप है उसमें जब कोई SHARE करता है तभी हम वो आपके पास देते हैं। ऐसा नहीं है कि पुराने जो स्क्रीनशॉट्स होते हैं वो हम आपसे SHARE करते हैं, क्योंकि हमें आपको कोई फेक न्यूज़ देने में कोई इंटरेस्ट नहीं है और ना ही oxiinc से हमारा ऐसा कोई वो बहुत एक्स्ट्रा मनी मिल रहा है कि हम आपको फेक न्यूज़ दें। हम आपको जो सच्चाई के साथ हमारे पास न्यूज़ आते हैं वही आप तक प्रोवाइड करते हैं। हो सकता है कि अगर वो गलत भी हो और सही भी हो, क्योंकि हम अपनी तरफ से तो कोशिश करते हैं कि इस तरह के पेमेंट से रिलेटेड न्यूज़ जो है वो बिल्कुल सही हो, और अक्सर जो न्यूज़ अगर गलत आते भी हैं तो वो पेमेंट को ही लेकर होता है कि स्क्रीनशॉट ही कुछ कुछ गलत लोग प्रोवाइड कर देते हैं। अब हम उनके बैंक अकाउंट को तो चेक नहीं कर सकते। हाँ ये चीज़ रहता है कि वो मेरा नहीं होता तो मैं आपको साफ साफ बताती हूँ कि वो मेरा नहीं है, वो किसी और ने शेयर किया है तो ही मैंने आपको भी शेयर किया। और मैं एक बार आपको बता देती हूँ ताकि आपको ये पता रहे कि हाँ पेमेंट आ रहा है दैट्स इट. मेरा कोई इंटेंशन नहीं होता कि आपको गुमराह किया जाए। और जहाँ तक रहा पेमेंट का, तो जैसे आप वेट कर रहे हैं वैसे मैं भी वेट कर रही हूँ, मुझे भी अपने पैसे चाहिए, बट स्टिल पेमेंट लगाने के बावजूद हमारा पैसा भी नहीं आया है। हम लोग को भी पैसे जो है वो रुके हुए हैं, तो हम लोग भी वेट ही कर रहे हैं। और काफ़ी टाइम से आप जो मुझे मैसेज कर रहे थे, कमेंट कर रहे थे, तो मैं रिप्लाई नहीं कर रही थी, वो इसी वजह से क्योंकि जब कोई मेरे पास Notification ही नहीं है, कोई भी आ, मेरे पास इसका आंसर ही नहीं है, तो मैं क्या फालतू के फिजूल बातें आपको बताऊँ। तो इसीलिए जब यहाँ पे एक Notification आया आया प्रॉपरली एक डेट आया, तब मैं आपके सामने ये वीडियो लेकर आई और आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ कि हाँ ये रीज़न है। अदरवाइज़ वैसे भी इसका भी कोई मतलब नहीं बनता है, क्योंकि बार बार ये चीज़ें कहना और पेमेंट देने के टाइम पे इस तरह से मुकर जाना और उसी टाइम पे इतना अपडेट करना, ये सब चीज़ें तो बिल्कुल भी आ, सही नहीं है। हम मैं खुद एक्सेप्ट नहीं करती हूँ इन सब चीज़ों को, तो मैं आपसे तो कोई उम्मीद ही नहीं करती, क्योंकि अगर आपको अपडेट करना है या कुछ भी करना है तो आप पेमेंट देने के बाद भी कर सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं कि आप सारे लोगों के पैसे इसमें रोक दीजिए, क्योंकि आपके ऊपर ट्रस्ट करके ही लोग आपकी company में ज़ाहिर सी बात है इन्वेस्ट किए हुए हैं। तो इन्वेस्ट करने के बाद लोगों को ऐसा कभी नहीं फील होना चाहिए कि वो फंस गए हैं। अगर आपने उनसे विश्वास मांगा है, उन्होंने आप पे विश्वास किया है, तो आपको उनका पेमेंट ज़रूर देना चाहिए। कम से कम इतना बहुत ज़्यादा अमाउंट अगर आप नहीं दे पा रहे हैं तो कुछ अमाउंट तो लोगों का दे ही देना चाहिए, जिससे उन्हें भी सेटिस्फैक्शन हो कि हाँ उनका थोड़ा ही थोड़ा करके अमाउंट आ रहा है। आप सीधे बोल दीजिए कि हाँ इतने की लिमिट है, एक हफ्ते में इतना ही मिलेगा। अगर आपके पास पैसे के अरेंजमेंट जो है वो नहीं हो पा रही है इन केस, और अगर आप नहीं दे पा रहे हैं, लेकिन पूरा पूरा पैसा किसी का होल्ड कर लेना ये बहुत गलत है। Company के तरफ लोगों का जो विश्वास है वो डे बाय डे कम होता जाएगा इन सारे एक्टिविटी से। तो आ, बिल्कुल मैं यही चाहूँगी कि अगर company तक ये बात पहुँच रही है तो वो ज़रूर इस चीज़ को ध्यान दे कि लोगों का पैसा अब उन्हें मिलना चाहिए। और लोगों के मन में जो इतने गलत गलत इमेजेस बन गए हैं company को लेकर कि वो पेमेंट नहीं देती और पेमेंट के टाइम पे ही ये सब अपग्रेड वाला जो ड्रामा है वो सब करना स्टार्ट कर देती है, तो ये सब नहीं करना चाहिए। क्योंकि आप भले ही लीगल वे में स्ट्रॉन्ग रहो या कुछ रहो, लेकिन किसी को किसी के साथ गलत करके आगे बढ़ने का कोई मतलब नहीं है। अगर आपने आगे बढ़ने के लिए सबका साथ लिया है तो जिस उम्मीद से लोगों ने आपका साथ दिया है उसे फुलफ़िल आपको ज़रूर करना चाहिए। और इस तरीके से किसी को बिल्कुल नेग्लेक्ट करके आगे बढ़ना बिल्कुल ठीक नहीं है।
तो इन शॉर्ट बस यही कहूँगी, लोगों का पैसा ज़रूर दें। अगर एक साथ पूरा पैसा नहीं दे पा रहे तो थोड़ा थोड़ा करके दें, ताकि आगे जो लोग इसमें investment करना चाहें, इसके साथ जुड़ना चाहें तो वो जुड़ सके, वरना कौन जुड़ेगा। जो लोग लगे हुए हैं बस वो यही फील करते रहेंगे कि हम फंस गए हैं और बस फंसने के नाम पे ही एक पैसा हमारा लग रहा है। तो ये फीलिंग आना अच्छी बात नहीं है। तो <laughs> मेरा बस यही रिक्वेस्ट रहेगा और प्लीज़ डू दिस एंड जितनी जल्दी हो सके लोगों के पैसे ज़रूर रिटर्न करें। और बाकी अगर कोई चीज़, कोई इशू है, कोई प्रॉब्लम है, कुछ भी है, तो आपको एक बार ये ज़रूर क्लियर कट Notification देना चाहिए और उसके बाद जो आप कमिटमेंट करते हैं उसको ज़रूर फुलफ़िल करना चाहिए। ऐसा नहीं कि आज आपने कहा कि हाँ इस मंथ में मिलेगा, जैसा कि अभी पहले से इतना सारा ब्लू रेड का चला, फिर हुआ था कि आप देंगे ज़रूर, मगर आपने फिर नहीं दिया, फिर से अपग्रेडेशन का आ गया। तो ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। एक बार अगर आपने कह दिया तो वो कह दिया, तो देना चाहिए। बस यही कहना चाहूँगी। और बाकी गाइज़ आप लोगों से तो यही कहूँगी कि जैसे हम लोग वेट कर रहे हैं कि हमारा भी पैसा रुका ही है, फंसा ही है, तो थोड़ा और वेट कर लीजिए, देखते हैं अब पंद्रह को क्या होता है। बाकी जो नए लोग इन्वेस्ट करने वाले हैं वो थोड़ा सा रुक के investment करें। जब ये पेमेंट का जो फ्लो है वो ठीक हो जाए, लोगों का पेमेंट जो है वो टाइमली मिलने लगे, तभी मैं कहूँगी कि आप investment करिए। क्योंकि फालतू में जितने पुराने लोग हैं वो तो परेशान है ही है। अगर आप भी investment करते हैं या इसके अभी जुड़ेंगे company से तो आपका भी पैसा रुकेगा, तो फालतू में आप भी गुस्सा ही होंगे, क्योंकि पैसे लगाते हैं तो पैसे नहीं मिलता है वापस, तो हर किसी को गुस्सा आता है, क्योंकि पैसे पेड़ पे तो किसी के नहीं लगते हैं, सब कहीं ना कहीं मेहनत करके ही उसे कमाते हैं। तो नए लोगों से यही रहेगा कि अभी थोड़ा सा रुक के करें इन्वेस्ट। बाकी जिनका लगा हुआ है पैसा वो लोग थोड़ा और पेशेंस रखें और देखते हैं पंद्रह तक क्या होता है। उसके बीच में कोई Notification आता है तो हम आपको ज़रूर बताएंगे, या पेमेंट से रिलेटेड कोई भी अपडेट मिलने पे मैं तुरंत आपको यहाँ पे वीडियोस के माध्यम से आपको सारी चीज़ें ज़रूर बताऊंगी। तो यही इन्फॉर्मेशन था कि पंद्रह तक सब कुछ होल्ड है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। नमस्ते।